हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज आपका है 17 जनवरी और आज आपका IB ACIO का एग्ज़ाम था। तो फर्स्ट और सेकेंड और थर्ड शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी कि तीनों शिफ्टों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, उन्हें सभी के बारे में अच्छे से चर्चा करेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन था कि ग्रैंड मास्टर भाई और बहन कौन बने हैं, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वैशाली और प्रज्ञानंद बने हैं। अगला आपका क्वेश्चन था कि मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंकिंग कितनी है, तो भारत आपका 132 स्थान पर है। अगला क्वेश्चन था कि सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति किस देश के मध्य हुआ है, तो यह आपका भारत और श्रीलंका के मध्य हुआ है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत का पहला आर्द्रभूमि शहर कौन सा है, तो वह आपका उदयपुर हो जाएगा। ऑप्शन में आपका उदयपुर दिया गया था, जो कि आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था। अगला आपका क्वेश्चन था कि महिला आरक्षण किस संशोधन के द्वारा किया गया था, तो यह आपका 128वें संवैधानिक संशोधन के माध्यम से किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि डीजीसीए के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा विक्रम देव बने हैं। अगला आपका क्वेश्चन था कि पर्यावरण अधिनियम कब लाया गया था, तो पर्यावरण अधिनियम आपका 1986 ईस्वी में लाया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत का रैंकिंग कितना है, तो भारत का रैंकिंग आप-, आपका 40 स्थान पर है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि खाबताई को हाल ही में जीआई टैग किस राज्य के द्वारा दिया गया है, तो यह आपका अरुणाचल प्रदेश के द्वारा दिया गया है। अगला आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि उद्धव योजना किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है, तो यह आपके बिहार राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का आपका 8वां स्थान है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि जीवंत ग्राम कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, तो इसकी शुरुआत आपका दो हज़ार उन-, दो हज़ार तेईस ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन में आपका यही दिया गया था, जो कि आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था। अगला आपका क्वेश्चन था कि यूनेस्को द्वारा किस शहर को संगीत का शहर के रूप में मान्यता दिया गया है, तो आपका ग्वालियर को दिया गया है। और ग्वालियर कहाँ में पड़ता है, तो ये आपका एमपी में पड़ता है। अगला आपका क्वेश्चन था कि अंतिम मौर्य राजा कौन था, तो अंतिम मौर्य राजा आपका बृहदत्त था। अगला क्वेश्चन था कि गवर्नर का पद किस देश के संविधान से लिया गया है, तो यह आपके कनाडा के संविधान से लिया गया है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि 3000 स्टेबल चेंज विजेता कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अविनाश स-, सामले हैं। कौन है, तो अविनाश सामले हैं।
अगला क्वेश्चन था कि गुलाम वंश के बाद कौन सा वंश आया था? तो गुलाम वंश के बाद आपका खिलजी वंश आया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि कलमकारी कलाकार जिसे 2023 में पद्म अवार्ड मिला वह कौन है? तो वह आपके भानु भाई चितारा हैं। अगला आपका क्वेश्चन था कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज आपके दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। और कब किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया गया था। तो ऑप्शन में आपका दयाराम साहनी दिया गया था, जो कि आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि किस शहर को साहित्य का शहर कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कोझिकोड को कहा जाता है, जो कि आपके केरल में स्थित है। इसका आज पूरा नाम है आपका कोझिकोड, जो कि आपका केरल में स्थित है। अगला आपका क्वेश्चन है कि जल जीवन मिशन कब शुरू किया गया था? तो जल जीवन मिशन आपका 2019 ईस्वी में शुरू किया गया था। अगला आपका क्वेश्चन था कि बयालीसवां विरासत स्थल कौन सा है भारत का? तो वो आपका शांति निकेतन है, जो कि आपके पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि अनुच्छेद तीन क्या है? तो अनुच्छेद तीन आपका नए राज्यों का गठन और राज्यों के क्षेत्र सीमाओं में परिवर्तन के बारे में बताता है। इसके आगे अगर बात की जाए तो देखिए एक क्वेश्चन आपका वर्ल्ड कप 2023 से क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन आपका कोप 28 से पूछा गया था और एक क्वेश्चन आपका अमृत योजना से पूछा गया था। इसके आगे अगर बात की जाए तो एक क्वेश्चन आपका बुकर पुरस्कार से पूछा गया था। तो आज हमने आपके सत्रह जनवरी तीनों शिफ्टों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के बारे में अच्छे से चर्चा किया। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और आज आपका अठारह जनवरी का जो आपका एग्जाम होगा आईबी का, उसके बारे में भी अच्छे से एनालिसिस करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।